15 पर गुमशुदगी की इतला दें तो कौन कौन सी ऐसी इन्फॉर्मेशन है जो उन्हें प्रोवाइड करनी चाहिए?
पर्सन की गुमशुदगी की इतला कर रहे हैं तो उसकी एज, उसका हुलिया, किस किस्म के कपड़े उस फ़र्द ने पहने हुए थे जब वो गुमशुदा हुआ। जब हम किसी भी फैमिली को बताते हैं कि आपका फ़लाँ बच्चा था, इससे मिलता जुलता बच्चा हमें मिला है, लंबी लाइन होती है दुआओं की जो हमें मिल रही होती है, उसके साथ जो उनकी आवाज़, उनके वर्ड्स we can not express.
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम कानून के दायरे में मैं हूं आपका होस्ट उज़ैर अब्दुल्ला। नाज़रीन, किसी भी मुश्किल सूरत हाल में अगर कोई आपका प्यारा आपसे बिछड़ जाता है, कोई गाड़ी या मोटरसाइकिल लापता हो जाती है, तो इस मुश्किल सूरत हाल में कौन सा ऐसा डिपार्टमेंट है या कौन से ऐसे लोग हैं जो आपकी मदद के लिए 24 घंटे यहाँ बैठे हुए हैं। जी नाज़रीन, मैं बात कर रहा हूँ पंजाब Safe Cities Authority के lost and found department की, जो हर वक्त खिदमत खल्क में मसरूफ़ हैं। आज हम जानेंगे कि lost and found department क्या है और वो आपकी कानूनी तौर पर क्या मदद कर रहा है। मेरे साथ रहिएगा। जी नाज़रीन, मैं इस वक्त मौजूद हूँ पंजाब Safe Cities Authority के lost and found department में। Lost and found department 24 घंटे काम करता है। यहाँ पर हर शिफ्ट में ऑफिसर्स मौजूद होते हैं जो आपकी मदद के लिए यहाँ बैठे हुए हैं। आइए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। नुमान सलीम, बताइएगा कि lost and found department क्या है और वो किस तरह काम करता है।
Actually lost and found department का जो पर्पज़ है वो कोई भी गुमशुदा चीज़ या अफराद को ढूंढ के उनके लवाहिकीन तक पहुंचाना, ये हमारा काम है।
मुझे बताइएगा कि कितने केसेस जो है वो अब तक आप हल कर चुके हैं।
ज़ाहिर अगर हम आपसे लास्ट मंथ अगस्त के स्टेटस शेयर करें तो हम टोटल हमारी फाइंडिंग 186 हैं, जिसमें से 166 मोटर बाइक्स हैं, 6 जो हैं वो पर्सनस हैं, 7 रिक्शाज हैं और 5 जो हैं वो कार्स हैं।
मुझे ये बताइएगा कि इसकी जो lost and found department में इत्तला जो है वो किस तरह दी जा सकती है।
एक्चुअली इसका प्रोसीजर ये होता है कि 15 पे मौसूल होने वाली कोई भी ऐसी कॉल जिनमें जो कॉलर है वो अपनी गुमशुदगी की इतला देता है, तो उसका एक हमारे पास केस जनरेट होता है, उसको हमने सॉल्व करना होता है। अब हम अपने रिकॉर्ड के साथ मैच करते हैं कि क्या हमें कोई ऐसी कॉल तो मौसूल नहीं हुई कि जिसमें कोई उससे मुतालिक लावारिस चीज़ मिली हो या मशकूक हो, तो उसको हम क्रॉस मैच करते हैं। तो हम फ़ौरन यहाँ से फील्ड फोर्स को डिस्पैच करते हैं। डिस्पैच करने के बाद हम फ़ौरन उसको अपनी कस्टडी में ले लेते हैं और हम राब्ता करते हैं उनके लवाहिकीन से, उनको भी थाने भिजवा देते हैं, तो वहाँ वो वेरिफिकेशन के बाद उनको हैंड ओवर कर देते हैं।
मुझे बताइएगा कि जो हमारे पास केसेस आते हैं उन केसेस की रेशो क्या है, कि किस किस्म के केसेस ज़्यादा होते हैं आपके पास?
असल में मोटर बाइक्स की जो रेशियो है वो सबसे ज़्यादा है। गुमशुदगी की इत्तला हमारे पास मोटरसाइकिल की ज़्यादा आती हैं और मिलती भी मोटरसाइकिल ज़्यादा हैं हमें।
बहुत शुक्रिया नुमान।
Thank you.
जी नाज़रीन, हमें ऑफिसर जो है वो ब्रीफ कर रहे थे lost and found department basically गुमशुदा जो चीज़ें हैं उसमें पर्सन हो सकते हैं, बच्चे हैं, गाड़ियां हैं, मोटरसाइकिल हैं, जितनी भी सारी चीज़ें हैं वो lost and found department उन चीज़ों को फाइंड आउट करता है। उसकी इत्तला 15 पर दी जाती है। फिर वो यहाँ पर एक पूरे प्रोसीजर के तहत क्यूरीज़ करते हैं, उन पूरे डाटे को मैच करते हैं। मैच करने के बाद वो फील्ड फोर्स से राब्ते में रहते हैं और तमाम तर जो है ये प्रोसीजर होने के बाद वो इस चीज़ को फाइंड आउट करते हैं चीज़ों को। हमारे साथ मैडम मौजूद हैं, उनसे भी जानते हैं कि वो किस तरह अपने काम जो है वो सर अंजाम दे रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम।
जी मैम, मुझे बताइएगा कि lost and found department में आप जो है वो किस तरह अपने काम कर रहे हैं?
Basically lost and found department में हमारे पास किसी भी किस्म की गुमशुदगी की इतला 15 के थ्रू हमें की जाती है, ठीक है। इन केस एक पर्सन ने हमें कॉल की है कि उसकी कोई भी बिलोंगिंग जो है वो खो गई है। ऑन the other hand हमें 15 पर ही कॉल रिसीव होती है कि कोई चीज़ मिली है या कोई सस्पिशियस पर्सन मिला है। Lost and found ने through different queries cross match करना होता है कि एक पर्सन की कोई मोटरसाइकिल गुम हुई है, दूसरे पर्सन ने कॉल किया है कि उसे मोटरसाइकिल मिली है। क्रॉस मैचिंग के थ्रू हमने वेरीफाई करना है कि if the same motorcycle belongs to the caller who has already called or not, ठीक है। ये सारा प्रोसीजर हम प्रॉपर क्यूरीज के थ्रू करते हैं और जब हमें कंफर्म होता है अपने एंड पर, तब हम उस ओनर को कॉल करते हैं जिसने bike चोरी होने की या किसी पर्सन के गुम होने की इतला की होती है। इस सारे प्रोसीजर में जो फील्ड फोर्स होती है हमारी, थाना जात की पुलिस होती है, डॉल्फिन है, पीरू फोर्स है, ये हमारे साथ बहुत ज़्यादा कोऑपरेट करते हैं। कई केसेस ऐसे हैं जिसमें हमारे पास कॉलर या फिर जो रियल ओनर होता है उसका नंबर नहीं होता, इसके लिए हमें जो डिफरेंट और डिपार्टमेंट्स हैं हमारे, हमें उनकी हेल्प चाहिए होती है।
मैम, बज़ाहिर ये एक मुश्किल टास्क है जो आप परफॉर्म कर रहे हैं। मुझे बताइएगा कि एक केस को सॉल्व करने के लिए आपको कितना वक्त दरकार होता है?
बेसिकली ये वर्क डिपेंड करता है जो हमारा कॉलर है उसने अपना एड्रेस और मोबाइल नंबर अगर हमें क्लियर दिया है, ठीक है, तो पुलिस की ये कोशिश होती है कि जल्द से जल्द ये जो भी उनकी बिलोंगिंग हमें मिली है वो उनके हैंड ओवर कर दी जाए। सबसे ज़्यादा अफेक्ट रिस्पॉन्स टाइम का ये कॉलर पर होता है, कॉलर की इंफॉर्मेशन पे है जो उसने हमें दी है। जितनी क्लियर इन्फॉर्मेशन होगी उतनी जल्दी उनकी बिलोंगिंग मिलने के बाद उन तक पहुंचा दी जाएगी।
मैडम, हमारे नाज़रीन को बताइएगा कि जब वो 15 पर गुमशुदगी की इतला दें तो कौन कौन सी ऐसी इन्फॉर्मेशन है जो उन्हें प्रोवाइड करनी चाहिए ताकि आप उनकी मदद कर सकें?
सबसे पहली बात, जो आप अगर किसी पर्सन की गुमशुदगी की इतला कर रहे हैं तो उसकी एज, उसका हुलिया, ठीक है, ये आपको क्लियर बताना चाहिए। किस किस्म के कपड़े उस फ़र्द ने पहने हुए थे जब वो गुमशुदा हुआ, ठीक है। थर्ड थिंग is कि आपको यहाँ पर हम एक नंबर प्रोवाइड करते हैं, उस नंबर पर आपने उस गुमशुदा बंदे की पिक्चर हमें सेंड करनी होती है व्हाट्सएप नंबर के थ्रू। सेकंड थिंग, अगर आपकी कोई मोटरसाइकिल या आपकी गाड़ी वगैरह गुम हुई है तो आपने उसका नंबर हमें क्लियर बताना है, आपका जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं उसे देखकर। यूजुअली ऐसा होता है कि आप डॉक्यूमेंट्स के थ्रू क्लियर नंबर नहीं बताते हैं तो बहुत मुश्किल होती है आप तक इतला देने में।
Ma'am, मुझे बताइएगा, आप बहुत अच्छा ये काम कर रहे हैं। कोई भी बच्चा है, कोई शख्स है, वो गुम हो जाता है, जब आप उसको फाइंड करते हैं, उनके पेरेंट्स से मिलवाते हैं, तो क्या फीलिंग्स होती हैं, क्या फ़ील होता है आपको?
बेसिकली यहाँ पर हम यही कमा रहे हैं। जब हम किसी भी फैमिली को बताते हैं कि आपका फ़लाँ बच्चा था जो आपने हमें इन्फॉर्म किया था कि वो नहीं मिल रहा और इससे मिलता जुलता बच्चा हमें मिला है, तो उनकी खुशी हम वर्ड्स के थ्रू आपको एक्सप्लेन नहीं कर सकते, ठीक है। एक लंबी लाइन होती है दुआओं की जो हमें मिल रही होती है, उसके साथ जो उनकी आवाज़, उनके वर्ड्स we can not express, ठीक है। लेकिन ऑन the other hand हमें ये मिल रहा है, ठीक है, और इसकी वजह हमारी वो फील्ड फोर्स है जो कि प्रॉपर कोऑपरेट कर रही है और करेक्टली क्रॉस मैच कर रही है, ठीक है। बहुत अच्छे तरीके से लोग हमें रिस्पॉन्स देते हैं, ठीक है। कई ऐसे केसेस हैं जिसमें अनएक्सपेक्टेड रिस्पॉन्स आता है, लेकिन यूजुअली फैमिलीज़ बहुत ज़्यादा खुश होती हैं और उनका ट्रस्ट जो है पुलिस पर और ज़्यादा बढ़ जाता है।
मैम, ये बताइएगा कि बच्चों की गुमशुदगी की बहुत ज़्यादा इतला आती हैं, इसकी क्या वजह है?
जहाँ तक स्पेसिफ़िकली बच्चों की गुमशुदगी का ताल्लुक़ है, उसमें सबसे बड़ा जो हम कहेंगे रीज़न होती है, वो कहीं न कहीं से पेरेंट्स, जो हमने अभी तक ऑब्ज़र्व की है, ठीक है। फर्स्ट थिंग is बच्चे थोड़े से बड़े होते हैं, वो अपने ओन पे घर से बाहर निकलना शुरू करते हैं और वो कभी चीज़ लेने के लिए, कभी खेलने कूदने के लिए घर से बाहर चले जाते हैं, ठीक है। और पेरेंट्स थोड़ी-सी नेग्लिजेंस बिहेवियर शो करते हैं, जिसकी वजह से बच्चे जाते-जाते आउट ऑफ रेंज हो जाते हैं, वो रास्ता भूल जाते हैं और नहीं मिल पाते और वो गुम हो जाते हैं। दूसरी जो हमें बहुत ज़्यादा देखने को आ रहा है चीज़, वो ये है कि पेरेंट्स का बिहेवियर, ठीक है। हमारे पास रिसेंटली ये केस काफ़ी ज़्यादा इनकी रेशो बढ़ती जा रही है, मीन्स कि पेरेंट्स बच्चों को सिखाने की कोशिश में उनके साथ इतने ज़्यादा स्ट्रिक्ट बिहेवियर अडॉप्ट कर लेते हैं कि बच्चे अपने वालिदैन से दूर हो जाते हैं, ठीक है। और उनकी दूरी इस तरह से आती है कि बच्चे घर से चले जाते हैं, ठीक है। और ये जो हालात चल रहे हैं इसमें we can not afford कि हमारे बच्चे घर से बाहर जाएँ और दिन रात बाहर निकालें, और बाद में कई दफ़ा तो हमें मिल जाते हैं, ठीक है, किसी ना किसी तरह से पुलिस रिसोर्सेज यूज़ करते हुए उन बच्चों को हम रिकवर कर लेते हैं, लेकिन हर दफ़ा ये पॉसिबल नहीं होता है। इसलिए पेरेंट्स को चाहिए कि अपने बिहेवियर को बच्चों के लिए लर्निंग की तरफ लेकर जाएँ, ना कि इतनी सख्ती हो कि बच्चे उनसे दूर हो जाएँ।
मैम, नाज़रीन को बताइएगा कि अगर कोई चीज़ गुम हो जाती है तो उन्हें सबसे पहले क्या करना चाहिए, क्या मैसेज देंगे आप?
सबसे पहले आपको 15 पर कॉल करनी है। 15 पर कॉल करते हुए आपने अपना क्लियर नंबर, क्लियर एड्रेस और जो चीज़ गुम हुई है उसकी क्लियर इन्फॉर्मेशन आपने 15 पे प्रोवाइड करनी है, और जो नंबर आप हमें दें उस नंबर को फंक्शनल मतलब एक्टिव रखना है ऑल the time.
बहुत शुक्रिया ma'am.
Thank you.
जी नाज़रीन, मैडम रमा शहवार जो है हमें lost and found department के बारे में तफसीलन बता रही थी कि क्या क्या प्रोसीजर होता है, किस तरह वो फाइंड आउट करती हैं। और जो सबसे ज़रूरी बात यह है कि अगर आपको किसी भी किस्म की गुमशुदगी हुई है, आपके पेरेंट्स हैं, बच्चे हैं, कोई भी ऐसी चीज़ आपकी लापता हुई है, तो सबसे पहले उसकी इतला आप 15 पर दें और उसके लिए आपको क्लियर इन्फॉर्मेशन बताना बहुत ज़रूरी है। जी नाज़रीन, आपने जाना कि lost and found department क्या है और वो कैसे आपकी मदद कर रहा है। अगर आपको भी किसी ऐसी सूरत हाल का सामना है तो आप भी उसकी इत्तला 15 पर दें और कानून के दायरे में रहते हुए कानूनी मदद हासिल करें। सेफ़ रहें सेफ सिटी के साथ। अल्लाह हाफिज़।